वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर, which is the part of study for civil services। दोस्तों, Adhunik Bharat ka itihaas देख रहे थे, जिसमें हमने स्टार्ट किया था यूरोपीय कंपनियों का आगमन, और सबसे पहले देख रहे थे पुर्तगालियों का आगमन। पुर्तगाली भारत में आए और क्या उनके आने का महत्व रहा, उन्होंने क्या क्या भारत में किया, क्यों आए थे, कैसे उन्होंने अपना व्यापार किया, ये सारे तथ्य हमने देखे थे। नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो हम पढ़ने वाले हैं पुर्तगालियों का पतन, कैसे पुर्तगाली शक्ति का पतन हो गया भारत में, इसके कारण जानेंगे। और फिर हम नेक्स्ट पढ़ेंगे कि पुर्तगालियों के बाद कौन आया, मतलब कि डचों के बारे में पढ़ेंगे। पुर्तगाली के बाद डच आए, फिर अंग्रेज आए, फ्रांसीसी भी आए, तो इन सब के बारे में एक एक करके क्रम से हम पढ़ेंगे, सारे तथ्यों को देखते चलेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पुर्तगाली जो शक्ति थी या फिर कहें पुर्तगाली जो थे, इनके पतन का कारण क्या था? अंग्रेजी और डच के साथ संघर्ष। पुर्तगालियों का अंग्रेजों के साथ संघर्ष हुआ। अब ये यूरोपीय कंपनियां थी, आए ये भी व्यापार करने थे, अंग्रेज भी व्यापार करने आए, डच भी आए, तो इनके बीच में आपस में संघर्ष हुआ नियमों को लेकर। पुर्तगाली चाह रहे थे कि वो अपना स्थाप-, स्थापित करें, ठीक है, अपना विस्तार करें। अंग्रेजों ने और ज़्यादा विस्तार करना चालू कर दिया, तो इन लोगों का टकराव हुआ, फिर आपस में संघर्ष हुए, क्रांतियाँ हुई, और फिर अंततः जो शक्ति ज़्यादा बलवान थी वो रह गई और जो कमज़ोर थी उसका पतन हो गया। मराठाओं से संघर्ष हुए, चोरी और डको-, डकैती में ये लिप्त हो गए थे। क्या करने लगे थे आकर भारत में, इन्होंने देखा कि बहुत धन है और भारत में सीधे साधे लोग हैं, भारत में चोरियां शुरू कर दी, डकैती कर दी। अब चूंकि इनके पास सेना थी तो भारत के लोग, अ, लोगों के पास तो हथियार भी नहीं थे, इतनी ज़्यादा भारत के पास सेना भी नहीं थी, तो फिर ये जीत जाते थे। भारतीयों से तो जीत गए, लेकिन जब अंग्रेज आए तो अंग्रेजों से जीत नहीं पाए। मुस्लिम लोगों के लिए इन्होंने विरोधी नीतियाँ बनाई, मुस्लिम विरोधी नीतियाँ इन्होंने बनाई, नियम बनाए, जिसके कारण इनका पतन हुआ। फिर मुस्लिम भी इनका साथ नहीं देने लगे। ठीक है, तो कोई ना कोई कम्युनिटी जैसे रहती है, मुस्लिम ईसाई धर्म है, तो इन लोग, ये लोग नाराज हो गए, तो कहीं ना कहीं इन लोगों ने इनका विरोध भी किया। ईसाई धर्म परिवर्तन की पुर्तगाली नीति ने भी हिंदुओं को नाराज किया। अब हिंदुओं का धर्म परिवर्तन करके ये ईसाई बना रहे थे, तो इससे हिंदू भी नाराज हो गए। ब्राजील की खोज ने पुर्तगाली की उपनिवेशवाद की गतिविधियों को पश्चिम की ओर मोड़ दिया। ठीक है, तो फिर जब इन्होंने धीरे धीरे और खोज की और ये पश्चिम की तरफ चले गए, तो यहाँ पर इनका जो है शासन थोड़ा कमजोर हो गया। इसके बाद आए डच। डच के बारे में जानते हैं। तो जो डच ईस्ट इंडिया कंपनी थी, इसकी स्थापना हुई 1602 में। 1602 में इनकी कंपनी स्थापित की गई भारत में। 1605 में मछलीपट्टनम, जो कि आंध्र प्रदेश में है, यहाँ पर इन्होंने अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित की। अब एग्जाम में आपसे प्रश्न पूछते हैं, एक तो क्रम पूछते हैं कि सबसे पहले भारत में कौन आया, तो पुर्तगाली आया, फिर उसके बाद कौन आया, फिर कौन आया, ये क्रम पूछा जाता है। दूसरा आपसे प्रश्न पूछते हैं कंपनियों के बारे में कि किसने अपनी कंपनी कहाँ पर स्थापित की और कब स्थापित की। तो डच की याद रखिए, 1605 में पहली फैक्ट्री स्थापित की गई थी मछलीपट्टनम, जो कि आंध्र प्रदेश में आता है। इन्होंने पुलिकट, सूरत, करईकाल, नागपट्टिनम में अन्य उपनिवेश स्थापित किए। तो यहाँ यहाँ पर इन्होंने क्या है अपनी कंपनियां और स्थापित की। सत्रहवीं शताब्दी के प्रारंभ में और मध्य सत्रहवीं शताब्दी में इन्होंने पुर्तगालियों पर प्रभुत्व रखा, प्रभुत्व स्थापित कर लिया और सबसे अधिक प्रभावी सत्ता के रूप में ये उभर कर सामने आए। तो फिर इन्होंने क्या किया, पुर्तगालियों से ज़्यादा इन्होंने चीज़ों को हासिल कर लिया और कहीं ना कहीं पुर्तगाली शक्ति का पतन भी होता जा रहा था। पुलिकट और नागपट्टिनम इनके मुख्य केंद्र रहे। एग्जाम में ये भी पूछ सकते हैं कि डचों के मुख्य केंद्र कौन से थे, तो पुलिकट था और नागपट्टिनम था। डचों ने सत्रहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में एक एक करके अंग्रेजों से अपने उपनिवेश हार लिए। अब डच से भी ज़्यादा शक्तिशाली कौन हो गया, अंग्रेज हो गए, तो डचों की भी हार हो गई। फिर दक्षिण पूर्व एशिया में मसाला व्यापार पर प्रभुत्व इनका रहा। इसके बाद डचों से संबंधित और तथ्य देखते हैं। डच में महत्वपूर्ण भारतीय वस्तुएं जैसे कि रेशम, कपास, नील, चावल और अफीम का व्यापार करते थे। ये भारत से रेशम ले जाते थे, कपास, नील, चावल, नील की खेती करवाते थे, ठीक है, अफीम की खेती करवाते थे। तो ये सारे इनके व्यापार थे। पुर्तगाली मुख्यतः क्या मसालों का व्यापार करते थे, मसालों के लिए वो आकर्षित थे, मसालों के दीवाने थे और इन्होंने और भी सारी चीज़ों का व्यापार किया। अंग्रेजों के साथ प्रतिद्वंदिता इनकी रही, ठीक है, अंग्रेजों के साथ इनके क्या हुए, अंग्रेजों के साथ इनकी लड़ाइयाँ होने लगी। अंततः अंग्रेज हुगली के युद्ध में सत्रह सौ उनसठ में 1759 से में ये पराजित हो गए अंग्रेजों से और हार गए। डच भारत में साम्राज्य के निर्माण में ज़्यादा दिलचस्पी नहीं रखते थे, इनको भारत में विस्तार नहीं करना था, साम्राज्य स्थापित नहीं करना था। उनका ज़्यादा ध्यान किस पर था, व्यापार में था। ये ज़्यादा से ज़्यादा धन कमाना चाहते थे, व्यापार करना चाहते थे, ठीक है। तो ये डचों के बारे में हमने जाना। इसके बाद अंग्रेज आए तो अंग्रेज के बारे में पढ़ते हैं। महारानी एलिजाबेथ प्रथम का चार्टर, तो इनके अकॉर्डिंग ये चलता था। रानी एलिजाबेथ ने ईस्ट इंडिया कंपनी को व्यापार के अधिकारों के साथ एक चार्टर जारी किया। तो ये आप पढ़ते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में कब आई, 1600 में ये इसका आगमन हुआ था ईस्ट इंडिया कंपनी का। तो यहाँ पर ये जो आई थी, आई तो ये व्यापार करने थी, और व्यापार ये किसके अकॉर्डिंग करती थी, तो ब्रिटेन की महारानी थी एलिजाबेथ, इनके द्वारा चार्टर जारी किया गया था, उसके अनुसार इनको व्यापार करना था। कैप्टन हॉकिंस अप्रैल 1609 में जहांगीर के दरबार में आए थे। ये एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन सा अंग्रेज जहांगीर के दरबार में आया था और कब आया था, तो कैप्टन हॉकिंस आए थे 1609 में। लेकिन सूरत में एक फैक्ट्री स्थापित करने का मिशन पुर्तगाली के विरोध के कारण सफल नहीं हुआ। इनको क्या करना था, सूरत में फैक्ट्री स्थापित करनी थी, तो जहांगीर के दरबार में आए, उनसे परमिशन मांगी, उन्होंने मना कर दिया। पुर्तगालियों के विरोध के कारण ये सफल नहीं हो सका। 1611 में अंग्रेजों ने भारत के दक्षिण पूर्वी तट पर मछलीपट्टनम में व्यापार शुरू किया और बाद में 1616 में वहां पर फैक्ट्री स्थापित की। तो अभी हमने देखा था कि डचों की पहली फैक्ट्री मछलीपट्टनम में स्थापित की गई थी। कब की गई थी? 1602 में की गई थी। और 1616 में यहीं पर ईस्ट इंडिया कंपनी यानी कि अंग्रेजों की फैक्ट्री स्थापित हो गई थी। तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है, डेट याद रखनी है। फिर 1613 में सूरत में फैक्ट्री स्थापित हो गई इनकी, बाद में अन्य स्थानों पर भी फैक्ट्री लगाई गई। 1632 में गोलकोंडा के सुल्तान द्वारा गोल्डन फरमान जारी किया गया, इसको सुनहरा फरमान भी कहते हैं। इसमें 500 पगोड़ा के भुगतान के बाद गोलकोंडा के बंदरगाहों में स्वतंत्र रूप से इनको व्यापार करने की अनुमति मिल गई। इसको सुनहरा फरमान भी कहते हैं, गोल्डन फरमान भी कहते हैं। अब यहाँ पर क्या हुआ, इन्होंने कुछ राशि दे दी, मतलब 500 पगोड़ा दे दिए और इनको कह दिया कि यहाँ की जो बंदरगाह हैं इनका स्वतंत्र रूप से आप उपयोग कर सकते हैं व्यापार के लिए। ठीक है, तो छूट दी गई थी व्यापार के लिए, ठीक है, कुछ नियमों के तहत भी, लेकिन धीरे धीरे इन्होंने क्या किया, उन नियमों का उल्लंघन भी किया और साथ ही साथ इन्होंने क्या किया, विस्तार की नीति को अपना लिया। व्यापार करते करते इन्होंने यहीं पर अपना उपनिवेश स्थापित कर लिया, व्यापार की जगह पर यहीं की जो जगह है उसको हड़पना चालू कर दिया और अपने आप को राजा बना लिया। तो ये कंडीशन हुई थी, वो सब जानते ही हैं आप। आपको बस फैक्ट याद रखते हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, बाकी धीरे धीरे कहानी के साथ आप पढ़ते जा रहे हैं तो आपको सारी चीज़ें क्लियर भी हो जाएंगी कि कौन सी चीज़ कब हुई थी और क्यों हुई थी। अगला फैक्ट दिया गया है सोलह सौ उनतालीस, सिक्सटीन थर्टी नाइन में अंग्रेजी को मद्र, मद्रास में फैक्ट्री बनाने की अनुमति मिल गई, जो बाद में फोर्ट सेंट जॉर्ज बन गई। तो यहाँ पर आप पढ़ते हैं कि मद्रास में फोर्ट सेंट जॉर्ज की स्थापना हुई सिक्सटीन थर्टी नाइन में। राजा चार्ल्स द्वितीय ने, इन्होंने क्या हुआ, इनका ये बड़ी मज़ेदार चीज़ है कि बम्बई इनको दहेज के रूप में मिल गया था। इसने ईस्ट इंडिया कंपनी को दिया था दहेज के रूप में निश्चित वार्षिक भुगतान के साथ। ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी को इन्होंने क्या किया, बम्बई दे दिया दहेज के रूप में, और फिर इनको इनको दहेज के रूप में मिला बम्बई और इन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी को लीज पर दे दिया कि आप हमें महीने साल का कुछ पैसे देते जाएं और बम्बई का प्रयोग करते जाएं, व्यापार कर सकते हैं यहाँ पर। फोर्ट विलियम कलकत्ता, पूर्वी प्रेसिडेंसी यहाँ पर स्थापित किया गया। अब ये एग्जाम में ऐसे पूछे जाते हैं कि फोर्ट आपसे पूछेंगे फोर्ट सेंट जॉर्ज कहाँ पर है, तो ये मद्रास में है। ठीक है, ये किले बनाए गए थे यहाँ पर इनके। फोर्ट विलियम कहाँ पर है, इसकी स्थापना कलकत्ता में की गई थी, ये पूर्वी प्रेसिडेंसी कहलाती है इनकी। इसके बाद अगला तथ्य दिया गया है फर्रुखसियर का फरमान। फर्रुखसियर के फरमान में क्या था, मुगल शासक थे फर्रुखसियर, इन्होंने एक फरमान निकाला जिसमें कंपनी को बड़ी संख्या में व्यापार करने की छूट दी गई। कंपनी के आयात और निर्यात को अतिरिक्त सीमा शुल्क से भी छूट दे दी और इसके अलावा पूर्व निर्धारित तीन हज़ार रुपये की वार्षिक भुगतान को छोड़कर, ठीक है, तो जो आयात कंपनी की आयात या फिर निर्यात की अतिरिक्त सीमा शुल्क है उसमें छूट दे दी, लेकिन तीन हज़ार रुपये जो वार्षिक भुगतान थे वो इनको देना पड़ता था। तो काफ़ी सारी छूट इनको यहाँ पर फर्रुखसियर के फरमान में दे दी। इसको भी, फर्रुखसियर के फरमान को भी कभी कभी सुनहरा फरमान कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हुआ, शासकों ने तो खुद ही छूट दे दी, मुगल शासकों ने क्या किया, इनको काफ़ी सारी छूटें दे दी और व्यापार करने के लिए जो कंडीशन है वो आसान बना दी। कंपनी को ऐसे सामान के परिवहन के लिए दस्तक जारी करने की अनुमति दी गई। तो अभी तक हमने देखा कि पुर्तगाली भारत में आए, डच भारत में आए, अंग्रेज भारत में आए और ये आए भारत में, इन्होंने क्या व्यापार किया, कहाँ पर कंपनी स्थापित की, कहाँ पर इनके किले स्थापित किए गए। तो यहाँ तक हमने तीन लोगों के बारे में जाना, पुर्तगालियों के बारे में, डचों के बारे में और अंग्रेजों के बारे में। इसके बाद फ्रांसिस भी आए, फ्रांस से कंपनी आई, इन्होंने भी स्थापना की और सबसे सबसे अंत में आने वाले यूरोपियन यही थे फ्रांसिस। तो इनके बारे में जानते हैं। अब इनका क्या था, सबसे अंत में आने वाले यूरोपियन थे। पहली चीज़, फ्रांसिस ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह में हुई, जिसमें राजा ने गहरी दिलचस्पी ली। सूरत में इनकी पहली फैक्ट्री की स्थापना हुई सोलह सौ सड़सठ में। इसके अलावा मछलीपट्टनम में इनकी फैक्ट्री खोली गई सोलह सौ उनहत्तर में। तो मछलीपट्टनम में सबकी फैक्ट्री थी, डचों की फैक्ट्री थी। उसके बाद हमने पढ़ा था सोलह सौ सोलह में इन्होंने जो अंग्रेज थे उन्होंने भी अपनी खोली और फिर सोलह सौ उनहत्तर काफ़ी बाद में फ्रांसीसियों की फैक्ट्री भी मछलीपट्टनम में खोली गई थी। ठीक है, और इनकी पहली फैक्ट्री एग्जाम में पूछते हैं सूरत में खुली सोलह सौ सड़सठ में, इसकी डेट याद रखें।
इसके अलावा फ्रा-, फ्रांकोइस मार्टिन थे, इन्होंने सोलह सौ चौहत्तर में पांडिचेरी की स्थापना की थी। ये एग्जाम में पूछते थे कि हमने भारत जो है, भारत में जो पांडिचेरी है वो हमने किससे लिया, गोवा हमने किससे लिया, तो गोवा को हमने पुर्तगालियों से लिया था, पांडिचेरी फ्रांसीसी शक्ति के हाथ में था तो इन्हों से, इनसे लिया था। ठीक है, ये भारत में फ्रेंच का गढ़ कहा जाता है, जो पांडिचेरी है भारत में फ्रेंच का गढ़ कहा जाता है। सोलह सौ तिरानवे में डच लोगों ने पांडिचेरी पर कब्जा कर लिया, लेकिन संधि सितंबर सोलह सौ संतानवे में संपन्न हुई और पांडिचेरी फ्रेंच के हाथों में वापस चला गया। अंग्रेजों के साथ इनकी प्रतिद्वंद्विता हुई, अब होना ही था, अंग्रेज फ्रांसीसी संघर्ष होने ही थे, क्योंकि अंग्रेजों के डचों के साथ भी हुई और डच वापस चले गए, पुर्तगालियों से हुए, पुर्तगाली चले गए, फिर फ्रांसीसियों से भी हुए और फ्रांसीसी भी चले गए, बाद में बचे अंग्रेज बस, और उन्होंने किया हमारे ऊपर शासन। तो ये पूरी कहानी थी। तो यहाँ तक हमने देखा कौन कौन सी यूरोपीय कंपनियाँ आई और क्या क्या उनके काम थे, कहाँ कहाँ उन्होंने अपने फैक्ट्री वगैरह स्थापित की। आई होप आपको इतनी जानकारी क्लियर होगी। नेक्स्ट आगे हम पढ़ेंगे कैसे संघर्ष हुए, अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच संघर्ष, कर्नाटक के युद्ध भी हुए, इनके बारे में भी जानेंगे। तो ये हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक के लिए आप सभी चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, वीडियो को लाइक जरूर कर दें। Thank you for watching this video, thank you so much.